दोस्तों स्वागत है आपका द EXAM PORTAL में। कैसे चली आपकी तैयारी? तो ये वीडियो मैं रात में शूट कर रहा हूँ। बिहार एसएससी को लेके जो मीटिंग हो रही थी उस पर सुबह से ही काफ़ी कुछ मैसेजेज आ रहे थे, आपको अपडेट भी आ रहे होंगे यूट्यूब वगैरह पे, हम लोग भी इसको देख रहे थे, बट बहुत कुछ अपडेट नहीं मिल पा रहा था। जैसे ही अपडेट मिला था बट बहुत संशयपूर्ण था, तो हम लोगों ने बस उसको कम्युनिटी टैब में डाल दिया था कि चांसेज बहुत ज़्यादा हैं exam लेने के, आप लोग तैयारी में लगे रहे। वीडियो नहीं बनाया था क्योंकि ऐसा अभी ये जो मतलब जो सिचुएशन चल रहा है इसमें क्या exam होगा नहीं होगा ऐसा ही लग रहा था। अभी भी मन में थोड़ी सी शंका है, लेकिन रात में ही मतलब किसी ज़िले का वो जैसे जो सबसे उच्च पदाधिकारी होते हैं ज़िले के किसी विभाग के, जैसे शिक्षा के हो गए, वित्त के हो गए, वैसे तो उनका जो उस इस डेट में उनका कार्यक्रम, उनका टेन्योर जो फिक्स होता है, उनको ऐसे क्या करना है, वो कार्यक्रम जो उनका रिलीज था तो कहीं से निकल के आया था। तो उसमें तेईस और चौबीस को exam की संभावनाओं पे मतलब को संभावनाओं पे मुहर लगा दिया गया है। और चूँकि ये मीटिंग एक मतलब बड़े स्तर पे था, बिहार एसएससी के अध्यक्ष थे जो मुख्य सचिव हैं बिहार सरकार के, पुलिस महकमे के जो मुख्य आला अधिकारी हैं उनकी मीटिंग थी, जिले के मुख्य आला अधिकारियों की मीटिंग थी। इससे पहले जो नवंबर वाला डेट था उसमें कुछ ऐसा हुआ नहीं था, तो वो थोड़ा सा संशयपूर्ण लग रहा था। हालांकि संशयपूर्ण रहना exam के लिए ठीक नहीं है, जो सीरियस स्टूडेंट हैं उनके लिए, है ना। लेकिन अभी जैसे अठारह बीस को चुनाव है, फिर उसके बाद अट्ठाईस और तीस को चुनाव और काउंटिंग है, तो उस डेट को लेके भी एक मतलब आश्वस्तता नहीं बन पा रही थी छात्रों के बीच जो exam देने वाले हैं। लेकिन ये जो टेन्योर उन्होंने डेट फिक्स किया है कि ऐसे ऐसे अपना प्रोग्राम और शेड्यूल फिक्स किया है, और 99.9999% exam के वैधता पे मुहर लग गया है। अब देखिए यूट्यूब पे तो हम लोग भी बनाते हैं, मान लीजिए कि बहुत अगर कहीं से कोई आइडिया नहीं मिलता है तो हम लोग भी दूसरे को ही देख के बना देते हैं, या फिर जो सोशल मीडिया पे चलता है उसको देखते हैं, कहीं से कुछ सोर्स पर भी, भी पूछताछ करके भी बनाते हैं। अदरवाइज किसी न्यूज़ के आने का इंतज़ार करते हैं जो मतलब एक प्रमाणिक सोर्स से हो, ज़्यादातर इधर उधर सोशल मीडिया और इन सब चीज़ों से, है ना। तो बहुत देर के बाद दस साढ़े दस बजे हमने जो ये डाला था कि होगा, उसको काफ़ी लोगों ने वीडियो भी बनाया, बहुत सारे वीडियो मिलेंगे भी, और दिन भर तो वीडियो बनते रहा, लेकिन हम लोगों के पास इतना समय भी नहीं है और मैं इन सब चीज़ों में बहुत ज़्यादा कि मतलब ये चाहिए, वो व्यू चाहिए, लाइक चाहिए, इसके लिए काम नहीं करते। जो एक सोर्स से प्रमाणिक लगता है कि होगा तो ठीक है, अदरवाइज़ नहीं होगा तो भी ठीक है। छात्रों के हित में जो बेहतर है वो हम लोग के हित में भी बेहतर है। तो अब अंततः ये मान के चलिए कि exam तेईस और चौबीस को होगा। नहीं होने के वो चांसेज हैं तो तो हर exam में है। यदि कल exam है, आज शाम में कुछ हो जाता है ऐसा तो exam कैंसिल हो जाता है, नहीं होता है। तो एक तो अनिश्चितता हर चीज़ के साथ बनी हुई, इसको छोड़ दीजिए तो exam तेईस चौबीस को होना है। अभी ऑफिशियल नोटिस नहीं दिया उन्होंने, पेपर वगैरह में हो सकता है आए और फिर एडमिट कार्ड वगैरह जब दस वर्ष को कहा था उन्होंने रिलीज़ कर दें तो तैयारी उनकी पूरी हो जाएगी। लेकिन यहाँ पे दो गुट में बटे हुए हैं छात्र, जिनकी एक तैयारी नहीं है, वो चाह रहे हैं, उनको लग रहा है तैयारी मतलब बेसिकली जो शुरू से ही लगे हुए हैं, हम लोग भी ग्रुप बना के तैयारी करा रहे थे अप्रैल में, उनकी तैयारी पूरी है। और मैं तो ये भी चाह रहा था कि नवंबर में exam हो जाए, क्योंकि पिछला बिहार एसएससी का हसर आपने देखा था कि कैसे कैसे का हो रहा था। और इसमें भी यदि वैसा ही आ, कुछ होगा तो फिर जैसे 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 टाइम बढ़ेगा बिहार एसएससी bpsc की जैसी इसकी हालत हो जाएगी। तो भले थोड़ी सी तैयारी कम रहे या मतलब जो सीरियस छात्र हैं वो तो इस जॉब की महत्ता को समझते हैं, वो शुरू से ही लगे हुए हैं। बाकी जो लोग इसकी महत्ता को नहीं समझ रहे हैं या फिर तैयारी नहीं कर रहे हैं, बहुत उधेड़ बुन में हैं, इधर भी लगे हुए हैं उधर लगे हुए हैं, उनको लगता है कि इसका डेट बढ़ जाएगा, डेट बढ़ रहा है। तो इस चीज़ का एक मतलब एक एक फॉल्स र्यूमर्स या अवेयरनेस भी वो स्प्रेड करते हैं कि exam का डेट बढ़ेगा। इसको देख के जो सीरियस कैंडिडेट हैं वो भी थोड़े कहीं ना कहीं प्रभावित होते हैं और वो भी मन में ये बना लेते हैं कि अब exam का जो डेट है वो बढ़ेगा ही बढ़ेगा, अपनी तैयारी को थोड़ा सा रोक देते हैं। ह्यूमन टेंडेंसी है, हम लोग भी ऐसा ही करते थे। लेकिन अब जब सब कुछ सामने है आपके तो आप अपनी तैयारी को मत रोकिए। एक ऐसा ग्रुप है जो एक रिजल्ट को अफेक्ट करने वाला है, प्रभावित करने वाला ग्रुप होता है। जिनकी तैयारी नहीं होती है उनको लगता है कि exam का डेट बढ़ जाए, जिनकी तैयारी है जो ज़्यादा सीरियस हैं उनको exam के बारे में सोचना चाहिए कि तेईस चौबीस को exam होने वाला है और इस exam में हम बेहतर कैसे करें कि प्री निकाल लें। प्री निकालना मतलब आपका सेवेंटी परसेंट बिहार एसएससी में सिलेक्शन होना। तो कुल मिला जुला के इस पे वीडियो तो काफ़ी हम लोगों ने बनाए, बट मतलब इतने ऐसे नहीं कि ये करिए वो करिए। अब अंतिम समय में इन सब चीज़ों से बच के रहिए। बिहार का सबसे बढ़िया जॉब लेना है, सबसे बढ़िया जॉब, मैं कह रहा हूँ सबसे बढ़िया जॉब, तो बिहार एसएससी की तैयारी में लगिए। आपकी तैयारी जितनी है, अभी भी 20 दिन टाइम है, 20 दिन में काफ़ी कुछ हो सकता है, उसको कंप्लीट करिए। एक और शॉर्ट वीडियो, मैंने काफ़ी वीडियोस बनाए हैं उस पर कि क्या करना है, मेनली जनरली जो बातें हैं, रीजनिंग, मैथ और साइंस पे फोकस करिए। जीके जीएस पढ़ ही रहे, एक बुक को फॉलो कीजिए और पंचायती राज के कुछ कहीं से भी कोई टॉपिक मिल जाए उसी को पढ़िएगा, बहुत ज़्यादा इसमें घूमने की जरूरत नहीं है। पिछली बार जब बिहार एसएससी आया था तो उसमें पंचायती राज नया नया पूछने वाला था, तो मार्केट में इतने मोटे मोटे बुक उस पाँच छः प्रश्न के लिए घूम रहे थे, उससे कोई फायदा नहीं है। कोई छोटा सा नोट्स मिल जाएगा कहीं से भी पढ़ लीजिएगा, उतने में आपका काम कवर हो जाएगा, है ना। तो ये मैंने आपको फटाफट बता दिया है न्यूज़, <laughs> जान गए होंगे कि कैसे क्या होना है। तैयारी में लगिए और तैयारी आप अपना तैयारी मिशन मोड में कीजिए। हर चीज़ को मिशन मोड में करने की जरूरत है। वाकई अब समय आ गया है कि आप अपनी तैयारी को मिशन मोड में आगे बढ़ाएं। और कोई कोर्स और ये सब अभी आपने जितना कर लिया है उतने के लिए काफ़ी है। और सबसे ज़्यादा आपको ध्यान देना है मैथ रीजनिंग साइंस के उन प्रश्नों पे जो आपको गलत हो रहे हैं, क्योंकि यदि आपने तैयारी सीरियसली की है छः महीने, सात महीने, आठ महीने, तो आपको पता होगा कि कौन सा सेक्शन आपका कमज़ोर है, आपको उसको इम्प्रूव करने की ज़रूरत है। और सबसे ज़्यादा इन तीन सेगमेंट में मेहनत करने की ज़रूरत है, है ना। और बाकी भविष्यवाणी और कट ऑफ तो आप जानते हैं, एक्सपर्ट लोग बताते ही रहते हैं कि मतलब ऐसे होगा होगा। वो आगे की बातें आगे सोचेंगे कि exam का डेट फिर से बढ़ेगा, मैंने भविष्यवाणी कर दी है तो ऐसा हो जाएगा, लेकिन उसके बारे में मत रहिए। एकदम चांसेस बाउंड्री लाइन पे है कि एकदम एकदम exam हो जाएगा। इसलिए जो सीरियस कैंडिडेट है वो तैयारी में लगिए। हर जगह आपको दो चार हमारे जैसे मिलेंगे जिनका तैयारी नहीं होता है, वो आपके exam को हैम्पर करने की कोशिश करेंगे। रिजल्ट आपको लेना है, इंडिविजुअल बन के सोचिए। फटाफट मैंने न्यूज़ बता दिया, आप अपनी तैयारी मिशन मोड में शुरू कीजिए। नए वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद। यदि आपने हमारे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ करिए। छोटी छोटी सूचनाएं होती हैं, कम ही वीडियो बनते हैं, लेकिन सूचनाएं आपके ही काम की होती है, कुछ ऐसा इसमें बहुत ज़्यादा हाइप नहीं होता है। तो मिलता है नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।